Hello friend, welcome to my channel magic cooks. आज मैं लेकर आई हूँ ककोड़ा की सब्जी की recipe, जिसे Junglee karela भी कहा जाता है। यह सब्जी बहुत ही takatvar होती है। यह protein और iron से भरपूर होती है। इसे अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। कहीं इसे kantola, kakora, khekhsa, jangali karela या फिर इसे meetha karela भी कहा जाता है। आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यह barish ke dinon में ही मिलता है, तो इसे इन दिनों में बनाकर ज़रूर खाइएगा। यह बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ पर लगभग 500 ग्राम ककोड़ा ले लिया। इसे मैंने 15 मिनट के लिए नमक वाले पानी में भिगो दिया था। इसे दो से तीन बार अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है ताकि इस पर लगी हुई मिट्टी अच्छी तरह से निकल जाए। अब इसे हम कट कर लेंगे। पहले हम इसके आगे और पीछे वाले पोर्शन को काट लेंगे। फिर इसे हम बीच से कट करके पतले पतले लंबे स्लाइस में हम काट करके तैयार कर लेंगे। आप इसे अपने मनपसंद आकार में कट कर सकते हैं। यह बहुत ही हेल्दी सब्जी है। यह हमारे वेट लॉस में भी हमारी मदद करती है। अगर आप मेरे बताए गए तरीके से बनाएंगे तो ये सब्जी आप बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे। अब आप देख सकते हैं हमने इसे काट करके तैयार कर लिया है। न तो यह बहुत ज़्यादा पतला है, न तो बहुत ज़्यादा मोटा है। अब हम सब्जी बनाएंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। मैं यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल का यूज कर रही हूँ। आप कोई भी रिफाइन या फिर तेल यूज कर सकते हैं। अब तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम कटे हुए ककोड़ा डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम पर सात से आठ मिनट तक हल्का ब्राउन होने तक इसे हम भून लेंगे। इसे हमें बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि यह तले में चिपके ना। अब आप देख सकते हैं हमारे ककोड़ा का कलर चेंज हो चुका है और ये लगभग फिफ्टी परसेंट कुक भी हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब फिर अब इसी कढ़ाई में बचे हुए तेल में हम एक से दो टेबल स्पून तेल और डाल देंगे और इसमें हम एक टीस्पून के करीब हम इसमें पंचफोड़न डाल देंगे। पंचफोड़न में जीरा, जवाइन, कलौंजी और सौंफ और मेथी होता है। इससे हमारी सब्जी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और थोड़ी सी इसमें हम हींग डाल देंगे। इसे कुछ सेकेंड के लिए हम भून लेंगे। अब इसमें हम कटे हुए प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पे तीन प्याज को स्लाइस में पतला पतला कट कर लिया है। आप चाहें तो बारीक चॉप भी कर सकते हैं। और प्याज को भी हमें हल्का ब्राउन होने तक भून लेना है। इसे भी हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। प्याज को भूनते समय गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रहेगी। अब हमारे प्याज हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें हम एक टीस्पून के करीब कुचले हुए लहसुन डाल देंगे। आप चाहें तो लहसुन को बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। और इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कच्चापन ख़त्म न हो जाए। इसमें हम दो से तीन हरी मिर्च भी डाल देंगे।
अब हमारा प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया। कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए ऐड करें, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून गरम मसाला डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से हम भून लेंगे। हमें इसे एक से दो मिनट भून लेंगे। अब इसमें हम हाफ टी स्पून के करीब नमक डाल देंगे। नमक आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। नमक डालने से हमारा प्याज थोड़ा जल्दी से लूज हो जाएगा और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम फ्राई किए हुए ककोड़ा भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से प्याज के साथ हम मिक्स कर लेंगे ताकि प्याज के साथ साथ हमारे ककोड़ा भी अच्छी तरह से पक सके। अब इसे हम ढक कर दस से बारह मिनट तक पका लेंगे। इसे पकाते समय गैस की फ्लेम लो रहेगी। अब पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी आधी पक चुकी है। इसे हम एक बार अच्छी तरह से चला लेंगे ताकि यह तले में चिपके ना। फिर इसे हम ढक करके धीमी आंच पे पाँच मिनट तक और इसे कुक कर लेंगे। अब पाँच मिनट हो चुका है। अब हम इसमें हम एक टीस्पून के करीब अमचूर पाउडर डाल देंगे, जिससे हमारी सब्ज़ी एकदम चटपटी बन करके तैयार होगी। अगर आप अमचूर पाउडर पसंद नहीं कर सकते, आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर इसे हम ढक कर दो मिनट तक पका लेंगे। अब दो मिनट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी पूरी तरह से पक चुकी है। हमारे प्याज भी पूरी तरह से लूज हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। हम एक ककोड़ा हाथ में लेंगे और इसे उंगलियों से दबा कर देख लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे ककोड़ा पूरी तरह से दब रहे हैं, यानी कि हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमारी टेस्टी एंड हेल्दी kakoda ki sabji बनकर के तैयार है। तो आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठे या फिर दाल चावल के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो आप मेरी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी recipe कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो recipe को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।